Hello friends, welcome to swingtrade. Friends, आज हम बात करेंगे PI इंडस्ट्रीज के बारे में। ये एक Multibagger स्टॉक है, किसी को कुछ डाउट होने की इसमें कोई चांस नहीं है, लेकिन इस स्टॉक में जिस हिसाब से अभी न्यूज़ चल रहा है और ये स्टॉक में जिस हिसाब से अभी गिरावट चल रहा है, तो इस सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए, सबका मन में यही सवाल है कि स्टॉक से निकल जाएं कि स्टॉक को होल्ड करके चलें। ठीक है, तो ये वीडियो शुरू करने से पहले आपको मैं ज़रूर एक बार बताना चाहूँगा, आप हमारा इस चैनल पे ज़रूर विजिट करके आज के दिन में दो वीडियो अपलोड हो चुका है, आप ज़रूर देख सकते हैं, जो कि नीलकमल के बारे में एक बार बताया है। तो नीलकमल अगर किसी के पोर्टफोलियो में है तो इसमें क्या करना चाहिए ज़रूर आप विजिट कर लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, और दूसरा वीडियो भी एक बनाया हुआ है जो कि न्यूक्लियस सॉफ्टवेयर कंपनी के बारे में, तो उसका भी वीडियो एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिए। अभी चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अगर हम PI इंडस्ट्रीज़ के बारे में बात करेंगे, केमिकल सेक्टर का कंपनी है जो कि केमिकल एंड एग्रोकेमिकल सेक्टर में काम करता है और इसमें डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट में भी मार्केट है। तो ये जो कंपनी है तो एक लार्ज कैप कंपनी है, 41,000 का मार्केट कैप है। इसका आरओसी अगर देखेंगे 22 का आरओसी है। अगर हम डेट देखते हैं, debt free company, almost debt free company है। कंपनी का अगर प्रमोटर प्लेस देखते हैं तो जीरो है। कंपनी का ऑल टाइम हाई अगर देखेंगे 3500 का ऑल टाइम हाई है। अभी जो करंट लेवल पे चल रहा है आठ सौ रुपये सस्ते पे ये स्टॉक अभी अवेलेबल है। तो 2700 का अभी चल रहा है, तो अभी आठ सौ रुपये का अभी इसमें गिरावट आ चुका है। अगर इस स्टॉक में अगर हम देखते हैं, यहाँ पे एक बढ़िया सा एक देखिए, यहाँ पे अगर हम देखते हैं इसका सेल्स अगर देखते हैं, सितंबर में ग्यारह सौ अट्ठावन करोड़ का सेल्स था। अभी अगर सितंबर में हम देखते हैं तेरह सौ चौवन करोड़ का सेल्स है। अगर हम प्रॉफिट देखते हैं टू एटीन करोड़ का प्रॉफिट था। अभी अगर देखते हैं यहाँ पे ईयर ऑन ईयर 230 करोड़ का भी प्रॉफिट आया है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर से भी राइज हुआ है, अप हुआ है, ग्रो हुआ है। तो इस हिसाब से अगर यहाँ पे देखेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर 187 करोड़ का प्रॉफिट था, अभी 230 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी इंप्रूव है और ईयर ऑन ईयर भी इंप्रूव इम्प्रूवमेंट है। अगर यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पे लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम सेल्स देखते हैं, यहाँ पे प्रॉफिट देखते हैं two seventy sorry seven ninety two crore का यहाँ पे प्रॉफिट है। तो प्रॉफिट में भी बढ़िया सा एक जंप हुआ है। अगर हम देखते हैं यहाँ पे सेल्स में भी बढ़िया सा जंप हुआ है। अगर हम बैलेंस शीट में जाके देखते हैं, बैलेंस शीट में रिजर्व जबरदस्त रिजर्व में यहाँ पे ग्रो हुआ है। अभी अगर देखेंगे लास्ट मार्च 20 में 2600 करोड़ का रिजर्व था। अभी अगर रिजर्व देखते हैं मार्च 2021 को, यहाँ पे 5327 करोड़ का रिजर्व है। रिजर्व में एक जबरदस्त ग्रोइंग हुआ है। अभी अगर बोरोइंग देखते हैं, बोरोइंग 328 है, जो कि इतना ज़्यादा कोई बोरोइंग है ही नहीं, 328 करोड़ का बोरोइंग ओनली है। अगर इसी हिसाब से हम यहाँ पे सी डब्ल्यू I P देखेंगे 288 करोड़ का सी डब्ल्यू I P है। अगर इन्वेस्टमेंट है तो इन्वेस्टमेंट में भी यहाँ पे बढ़ा है, 729 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है। लास्ट क्वार्टर में 150 करोड़ का इन्वेस्टमेंट था। अगर इसी हिसाब से हम जाके एक बार ये प्रमोटर का होल्डिंग भी देख लेते हैं। प्रमोटर का होल्डिंग में यहाँ पे 51% था, यहाँ पे 46% का प्रमोटर का होल्डिंग हो चुका है। लेकिन अगर हम यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे एफ I के पास में, जो कि यहाँ पे एफ I के पास में देख लीजिए, जो कि 19% का होल्डिंग है, ठीक है। यहाँ पे प्रमोटर से जब यहाँ पे स्टेक सेल हुआ है, यहाँ पे एफ I के पास में वही स्टेक आया है। अगर यहाँ पे डी I के पास में हम देखेंगे तो यहाँ पे डी I के पास में 21% का होल्डिंग है। अगर पब्लिक के पास में देखेंगे, पब्लिक के पास में स्टेक कम होते जा रहा है, तो यहाँ पे 11% का अभी होल्डिंग है। लास्ट मार्च 20 को अगर देखेंगे तो यहाँ पे पब्लिक के पास में 14% का होल्डिंग था। अगर इसी हिसाब से हम जाके देखते हैं, ये स्टॉक ने एक Multibagger रिटर्न दिया है। फ्रेंड्स अगर हम देखेंगे यहाँ पे 10 इयर्स में 39% का सी ए जी आर रिटर्न दिया है स्टॉक। स्टॉक में सेल्स में भी बढ़िया से इंप्रूवमेंट हुआ है। अगर हम प्रॉफिट देखेंगे, प्रॉफिट में भी एक बढ़िया से इंप्रूवमेंट हुआ है। एक Multibagger स्टॉक है। अगर हम देखते हैं इसका ट्रैक रिकॉर्ड 39% का सी ए जी आर रिटर्न दिया है फ्रेंड्स। अगर इसको अगर किसी के पोर्टफोलियो में रहेगा 20 साल पहले, वो तो इस स्टॉक में करोड़पति हो चुका है। देखिए ना, यहाँ पे 2005 को अगर हम देखते हैं, यहाँ पे 2 रुपये का ये स्टॉक का प्राइस था, ठीक है। 2 रुपये से लेके स्टॉक कितना बार यहाँ पे मतलब कितना टाइम से रिटर्न दे चुका है। 2 रुपीज़ से लेके अभी जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है अभी 2700 का है, मतलब 1300 टाइम से थर्टीन हंड्रेड एक्स रिटर्न दे चुका है ये स्टॉक। तो इसलिए एक Multibagger स्टॉक है, किसी को कोई डाउट भी नहीं होना चाहिए स्टॉक के ऊपर। अगर हम चलते हैं यहाँ पे डिलीवरी भी देख लेते हैं लास्ट ट्रेडिंग सेशन का, यहाँ पे 68% का डिलीवरी भी फ्रेंड्स उठाया गया है स्टॉक में, एक बढ़िया सा डिलीवरी ये स्टॉक में उठाया गया है। इसी हिसाब से अगर हम चार्ट पे जाते हैं, चार्ट पे देख लीजिए, जो स्टॉक का अगर ट्रैक रिकॉर्ड आप देखेंगे ना, तो यहाँ पे स्टॉक देखते ही, चार्ट देखते ही मजा आ जाएगा। ऐसा स्टॉक अगर किसी का पोर्टफोलियो में होता है ना, तो, तो वो तो करोड़पति बनेगा ही। ऐसा स्टॉक अगर किसी ने पोर्टफोलियो में रखा है तो उसको करोड़पति बनाने, बनने से कोई भी नहीं रोक सकता। ये सब स्टॉक अपना लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए। अगर आप swingtrade करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखिए स्टॉक हमेशा 200 डे मूविंग एवरेज को यहाँ पे रिस्पेक्ट करता है। अगर कभी भी आप देखेंगे ना, स्टॉक हमेशा 200 डे मूविंग एवरेज को रिस्पेक्ट करता है। ऐसा स्टॉक तभी तो रिस्पेक्ट करते हैं जहाँ पे कंपनी में नेगेटिव न्यूज आता है, यहाँ पे stock market में थोड़ा सा नेगेटिव न्यूज आता है, तो उसी टाइम पे ही तो ये स्टॉक सब आएगा 200 डे मूविंग एवरेज। नहीं तो 200 डे मूविंग एवरेज को कभी टच करेगा ही नहीं। रिजल्ट कभी खराब आना चाहिए या तो फिर कुछ न्यूज आना चाहिए, तो उसी बेस में स्टॉक में यहाँ पे करेक्शन आता है, ठीक है ना। तो इसी हिसाब से अगर हम देखेंगे स्टॉक अभी 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आ चुका है। फ्रेंड्स किसी को कुछ डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका इस स्टॉक में पोजीशन बना हुआ है अपर लेवल पे, आप बिंदास होल्ड कीजिए। ये स्टॉक में आपको बिल्कुल कोई डरने का रीजन भी नहीं है। ये एक Multibagger स्टॉक है फ्रेंड्स, इसमें आपको डरने का रीजन नहीं है। लेकिन अगर आपको पोजीशन बनाना है फ्रेश पोजीशन, तो आप अभी करंट मार्केट प्राइस से बना के चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अगर आप थोड़ा सा इंतजार करना चाहेंगे तो यहाँ पे स्टॉक को एक बार गिरने दीजिए, ठीक है। यहाँ पे स्टॉक को गिरने दीजिए, कितना गिरता है अगर आप सेफली इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं ये स्ट्रेटेजी अप्लाई करके चल सकते हैं, लेकिन मैं इतना नहीं मानता हूँ ये स्ट्रेटेजी को, ठीक है। यहाँ पे अगर स्टॉक गिरेगा, सपोज यहाँ पे स्टॉक यहाँ पे नीचे आता है, तो नीचे आने के बाद में जैसे 200 डे मूविंग एवरेज को यहाँ पे क्रॉस करेगा, उसके बाद में आप पोजीशन बना के चल सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पे सपोज 200 डे मूविंग एवरेज को क्रॉस करेगा तो उसी दिन आप यहाँ पे पोजीशन बना लीजिए। लेकिन ये ट्रेडर का होता है काम, लेकिन मैं तो इसको इतना ज़्यादा नहीं मानता हूँ। अगर आप फॉलो करना है तो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये सेफली, सेफली trading इसको माना जाता है, ठीक है। लेकिन अभी अगर आपको पोजीशन बनाना है तो भी कोई बुरा नहीं है, आप पोजीशन बना के चल सकते हैं, ठीक है। क्योंकि कभी भी स्टॉक एक पाँच, चार पाँच परसेंट का रैली दिखा देगा, उसके बाद में फिर हम फिर अफसोस करेंगे कि स्टॉक में हमने पोजीशन नहीं बनाया, क्योंकि ऐसा, ऐसा कभी-कभी होता है ना, जैसे कि सपोज अभी ये स्टॉक अभी चल रहा है, जैसे हनीवेल में चलता था, तो एक दिन में डायरेक्टली चार पाँच परसेंट का यहाँ पे कैंडल बड़ा कैंडल बन जाएगा, तो उस टाइम पर हमें फिर रिग्रेट होगा कि हमने क्यों पोजीशन नहीं बनाया। तो इसीलिए अगर आपको पोजीशन बनाना है, एक Multibagger स्टॉक है, स्टॉक में बिल्कुल पोजीशन बना के चल सकते हैं। एक स्टॉक उठा लीजिए, अगर आपका longterm का पोर्टफोलियो है तो ये प्राइस से एक ही स्टॉक उठा लीजिए, ज़्यादा उठाने की ज़रूरत नहीं है, एक स्टॉक ले लीजिए। उसके बाद में अगर फाइव परसेंट या टेन परसेंट का करेक्शन आता है फिर से बाई कीजिए। ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिए कि कोई भी स्टॉक में बीस रुपये का या तो फिर वन परसेंटेज का गिरावट हो गया, टू परसेंटेज का यहाँ पे करेक्शन हो गया, उसके बाद में आप बाई करेंगे, ऐसा बिल्कुल मत कीजिए, ठीक है। कोई भी स्टॉक बाई करके चल रहे हैं, मिनिमम वहाँ से अगर लार्ज कैप स्टॉक है तो वहाँ पे फाइव परसेंटेज का करेक्शन चाहिए। अगर आपका smallcap stock है वहाँ से मिनिमम आपका बाइंग प्राइस से मिनिमम टेन परसेंट अगर नीचे नहीं आए तब तक बिल्कुल एवरेज मत कीजिए, ठीक है। इस हिसाब से अगर आप एवरेज करेंगे तो ही फिर आप सेफ, सेफली stock market से गेन भी ले सकते हैं, कोई टेंशन भी आपको नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसीलिए आपको कोई डरने का रीज़न नहीं है। तो एक Multibagger स्टॉक है, अगर आपको पोजीशन बनाना है तो आप करेंट मार्केट प्राइस से पोजीशन बना लीजिए। अगर आप swingtrade करना चाहते हैं इसमें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका ये टारगेट प्राइस ये रहेगा। तो आप इसी लेवल पे बाइंग अगर करके चलेंगे, देखिए यहाँ पे 2700 के पास में आप बाई करके चल रहे हैं। अगर आप स्विंग ट्रेडर हैं तो इस लेवल पे अगर लेके चलेंगे तो यहाँ पे अगर चलते हैं तो यहाँ पे आपको 29% का गेन मिल सकता है। ये फ्रेंड्स ज़्यादा दिन भी नहीं लगेगा। ऐसा स्टॉक में अगर आप पोजीशन बनाते हैं सिक्स टू एट मंथ्स में, सिक्स टू एट मंथ्स से ज़रूर आपको ये गेन मिल जाएगा, जो कि ये 29% का गेन है। इसको, इसमें कोई डाउट नहीं है, बिल्कुल भी डाउट नहीं है, क्योंकि ऐसा सब स्टॉक जिसको होता है ना तो ये स्टॉक में गेन जरूर मिल जाता है सिक्स टू एट मंथ्स में। ये हुआ हिंदुस्तान यूनिलीवर हुआ, ये सब स्टॉक में ज़्यादा दिन नहीं रुक सकता है नीचे, ठीक है। रिलायंस हुआ, जैसे कि रिलायंस में मैंने बताया था ना, जैसे मार्च में मैंने बाय किया था, मार्च में बाय किया तो सिक्स मंथ्स होल्ड किया तो उसके बाद में मुझे अच्छा सा प्राइस मिला। सिक्स सेवन मंथ्स होल्ड किया, मुझे बढ़िया सा प्राइस मिला, थर्टी परसेंट पे है प्रॉफिट में मैंने सेल कर दिया। तो ऐसे अगर दो बार आपने कर लिया तो सिक्सटी परसेंट का आपका प्रॉफिट हो ही गया ना। तो इसीलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये सब स्टॉक में आपको सेफली swingtrade कर सकते हैं। मैं जहाँ पे आपको बोलता हूँ कि सेफली कर सकते हैं, वो उसमें आप बिंदास आप इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं, सेफली आप swingtrade करके चल सकते हैं। जहाँ पे मैं ज़्यादा गेन की बात करता हूँ, जैसे कि smallcap stocks हुआ, कहाँ पे forty percent, fifty percent, sixty percent की बात करता हूँ, लेकिन वहाँ पे थोड़ा सा रिस्क भी होता है क्योंकि smallcap stock है ना, इसलिए रिस्क भी थोड़ा सा होता है। इतना ज़्यादा रिस्क नहीं है लेकिन फिर भी थोड़ा सा रिस्क होता है, क्योंकि वहाँ पे स्टॉक अगर किसी भी रीजन से अगर स्टॉक वहाँ से दस पंद्रह परसेंट कैसे भी वहाँ पे करेक्शन आ सकता है, उसके लिए हमें प्रिपेयर रहना ज़रूरी है, ठीक है। अब बढ़िया से इन्वेस्टमेंट कीजिए stock market में, या तो फिर swingtrade कीजिए, बढ़िया सा गेन लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स, इतना ज़्यादा रिस्क नहीं है जितना रिस्क आप सोचते हैं, ठीक है। अगर ऐसा हम रिस्क को अगर सोच के रहेंगे तो stock market से इतना अच्छा गेन नहीं ले पाएंगे, मार्केट से हम फिर गेन नहीं ले पाएंगे, तो फिर हम फिक्स डिपॉजिट रख के कितना परसेंटेज गेन लेंगे। फिक्स डिपॉजिट में पैसा हमारा डबल होता है आठ साल में, द-, नौ साल में, तो यहाँ पे तो हमारा तीन साल में डबल हो ही जाएगा ना। इतना तो आपको कॉन्फिडेंट आता होगा कि ये तीन साल में डबल हो सकता है। अगर आपको कॉन्फिडेंस आता है तो उस हिसाब से आपका इन्वेस्टमेंट इंक्रीज कीजिए। अगर आपको अभी भी डाउट है तो थोड़ा-थोड़ा इन्वेस्टमेंट कीजिए, दस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करके चलिए। अगर आपको एक साल में तो थोड़ा सा अच्छा सा गेन मिल जाता है थर्टी फोर्टी परसेंट का, आपको फिर आपको आपका एनालिसिस के ऊपर आपको कॉन्फिडेंट आ जाता है, तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।